ओके बच्चों तो हमने पहले वाले पद में पढ़ा था कि माता यशोदा से वो किस तरीके से बात करते हैं कि उन्होंने माखन नहीं खाया और वो अपने माखन खाने की बात को कैसे छुपाते हैं। चलिए अब आते हैं हम दूसरे पद पर। मैया हो गैयन चराना जाहूं मतलब मैया मैं गैयों को चराना चाहता हूँ या जाऊँगा। तुम यानी कि तू कहे मेहर नंद बाबा सो बड़ो भयो ना डरो हो मतलब तुम नंद बाबा से कहो कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ, डरूँगा नहीं, मुझे गैया चराने जाने दो। रेता पैता मना मन सुखा हरधर संगे रहो। मतलब रेता पैता माना और मनसुखा ये जो हैं, ये नाम जो हैं, ये कन्हैया जी के मित्रों के नाम हैं। हलधर संग रहूँ मतलब मैं अपने दाऊ के साथ संग में ही रहूँगा। दाऊ मतलब उनके बड़े भाई, उनके साथ में ही रहूँगा। बंसी तट पर ग्वालन के संग खेलत अति सुख पावो। मतलब बंसी बट यानी कि जो बट का पेड़ है, उसके नीचे जो ग्वाले हैं, जो बालक हैं छोटे, उनके साथ खेलना मुझे बहुत ही सुख देता है, यानी कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। आदन भोजन दे दही का, दही कारण भूख लगे ते खाऊं। मतलब मुझे छीके में या एक हांडी में, हांडी होती है जैसे इस टाइप की हांडी दे, दिखाई दे रही है, उसमें आप मुझे भात दे दो, भात मतलब चावल, चावल और दही डालकर दे दो, भूख लगेगी तो मैं खा लूँगा। तो सूरदास जी कहते हैं कि सखी यमुना, सखी जमुना जल सोह दे जो जो नहनाऊं, मतलब मुझे जमुना, यमुना जल मेरा साक्षी है और मुझे तुम यानी कि आप शपथ दे दो, अगर मैं वहाँ नहाऊं नहाऊं तो, मतलब अगर मैं उसमें स्नान करूँ तो मुझे उसके लिए शपथ दे दो, मैं गंगा में या जमुना में नहीं नहाऊँगा। तो ये माता यशोदा से कहते हैं कि मैया मुझे ग्वालन चला रहे हैं, मतलब गैया चराने को दे दो, और नंद बाबा से आप कह दो कि मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं अब नहीं डरूँगा। और रेता बेता मन सुखा यानी कि मैं अपने बड़े भाई दाऊ के साथ रहूँगा, ठीक है, ये सब कहते हैं। तो है ना बच्चों, इसमें बहुत ही अच्छी सी कृष्ण जी की बाल लीलाएँ जो आपको भी अच्छी लगी होंगी सुनने में।
यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए कृपया बेल बटन दबाएँ और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Please subscribe our channel of Edufun classes. Thank you for watching.